नमस्कार, VCN news के हिंदी समाचारों में आपका स्वागत है।
भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई ने DTH और केबल ऑपरेटर्स द्वारा उपभोक्ताओं को दिखाए जा रहे पेड टीवी चैनलों की MRP अधिकतम मूल्य लिस्ट जारी की है। 29 दिसंबर के बाद से DTH और केबल ऑपरेटर्स उपभोक्ताओं से इन चैनलों के लिए ट्राई द्वारा निर्धारित दरों से ज्यादा कीमत नहीं वसूल पाएंगे। ट्राई द्वारा जारी की गई नई लिस्ट में सोनी पिक्चर्स, स्टार इंडिया और जी एंटरटेनमेंट सहित 42 ब्रॉडकास्टर्स के कुल 332 चैनल हैं। इन चैनलों की निर्धारित की गई मंथली चार्ज की रेंज 10 पैसे से लेकर 1800 रुपए हर महीने तक है। हालांकि ज्यादातर चैनलों की कीमत 10 पैसे से 19 रुपए मासिक ही है। 29 दिसंबर से यह नया नियम लागू होना है। गौरतलब है कि हाल ही में ट्राई ने telecommunication broadcasting and cable interconnection regulation act लागू किया है। इसके तहत 29 दिसंबर के बाद से DTH और केबल उपभोक्ताओं को सिर्फ उन्हीं चैनलों के लिए पेमेंट करनी होगी जो वो देखना चाहते हैं। हालांकि बेसिक उपभोक्ताओं को ध्यान में रखकर ट्राई ने 130 रुपए में 100 फ्री टू एयर चैनल दिखाने का निर्देश दिया है। इन 100 चैनलों में 26 चैनल दूरदर्शन के होंगे। इसके अलावा उपभोक्ता अपनी पसंद के कोई भी 74 free to air channel select कर सकते हैं। लेकिन अगर पेड चैनलों की बात की जाए तो पेड चैनलों द्वारा अगर कोई ग्राहक अपनी पसंद के चैनल चुनता है तो फिर उसे अच्छा खासा खर्च पड़ेगा, जो कि मौजूदा वक्त में जो चैनल उपभोक्ताओं को 200 रुपए की मासिक किस्त पर प्राप्त होते हैं, अब उनके लिए उपभोक्ताओं को 500 रुपए से लेकर 1200 रुपए मंथली खर्चने होंगे, ऐसा केबल ऑपरेटर्स का आरोप है। और केबल ऑपरेटर्स कह रहे हैं कि सरकार द्वारा ट्राई के जरिए जो यह नया नियम लागू किया गया है, इससे उपभोक्ताओं को लूटा ही जाएगा और सरकार उपभोक्ताओं को जो विज्ञापनों के जरिए समझाना चाह रही है, वह सरकार के नए नियम का सिर्फ और सिर्फ आधा सच है। इसलिए सरकार को ट्राई के इस नए नियम पर तुरंत रोक लगानी चाहिए और मौजूदा स्थिति को 29 नवंबर के आगे भी बरकरार रखना चाहिए, ताकि उपभोक्ताओं को बिना महंगाई की मार के मनोरंजन का साधन प्राप्त होता रहे। ट्राई के नए नियम के विरोध में विदर्भ केबल एसोसिएशन व VCN news के संचालकों की ओर से amravati जिला के जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया और उसमें तत्काल प्रभाव से कलेक्टर के मातहत प्रधानमंत्री narendra modi से यह मांग की गई कि वह ट्राई के नए नियम पर रोक लगाएं।
ट्राय व शासनाच्या निर्देशानुसार MRP लागू करण्यात आले. MRPमध्ये जे केबल ग्राहकांना 200 रुपयात मिळत होतं, आज 200 रुपये महिन्याने, ते जवळपास 400 ते 800 रुपये, 1000 रुपयापर्यंत जाऊ शकतं GST सहित. तर ही महागाई म्हणजे पेट्रोलची, डिझेलची वाढ होत आहे, वरून आता केबल एवढं महाग, ग्राहकांना हे परवडण्यासारखं नाही. आणि म्हणून आज जिल्हाधिकाऱ्यांमार्फत आम्ही पंतप्रधान मोदीजींना हे निवेदन पाठवत आहोत. या निवेदनात असं लिहिलेलं आहे की त्यांनी या गोष्टीस गांभीर्यानं लक्ष देऊन जनतेची जी लूट होत आहे, जनतेने एवढं महाग केबल घेणं परवडणार नाही, त्यात लक्ष घालून केबल ऑपरेटरना सोबत घेऊन कुठे एक तोडगा काढावा व ही MRP रद्द करण्यात यावी, असं निवेदन आम्ही जिल्हाधिकाऱ्यांच्या मार्फत पंतप्रधान मोदीजींना दिलं आज.
उत्तर प्रदेश के आगरा शहर में बीते 18 दिसंबर को मनपुरा परिसर में लालगांव की संजली जाटव नामक युवती को दिन दहाड़े कुछ असामाजिक तत्वों ने उस पर पेट्रोल छिड़क कर उसे जिंदा जला डाला था, लेकिन उपचार के दौरान ही संजली की मृत्यु हो गई। उसके बावजूद कानून व्यवस्था का दावा करने वाली योगी सरकार के राज में संजली जाटव के अपराधी खुले तौर पर घूमते हुए नजर आ रहे हैं। उन पर अब तक किसी प्रकार की कोई कार्यवाही नहीं की गई है। उत्तर प्रदेश सरकार के इस तरह के असंवेदनशील रवैये को लेकर amravati जिला में भीम ब्रिगेड के कार्यकर्ता व पदाधिकारियों ने जिला अधिकारी के कार्यालय पर पहुंचकर नारेबाजी की और ज्ञापन सौंपा और कहा कि संजली के मुजरिमों के खिलाफ तत्काल प्रभाव से कार्रवाई की जाए और उन्हें सलाखों के पीछे बंद कर फांसी की सजा दी जाए। इसके साथ साथ भीम ब्रिगेड के पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के उस बयान की भी निंदा की कि हम गाय बचाने का काम करते हैं, लड़कियां बचाने का नहीं।
इस तरह के वक्तव्य पर नाराज हुए भीम ब्रिगेड के कार्यकर्ताओं ने 24 दिसंबर को इरविन चौक पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का पुतला फूंककर जोरदार विरोध प्रदर्शन भी किया। भीम ब्रिगेड के अनुसार एक ओर सरकार नारा लगाती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन आगरा के मनपुरा क्षेत्र के लालगांव निवासी अपने परिवार के साथ रहने वाली 15 वर्षीय गरीब छात्रा संजली जाटव स्कूल से घर जा रही थी। उसी समय मोटरसाइकिल पर सवार कुछ समाज के कलंकों ने संजली को रोककर उस पर पेट्रोल छिड़ककर जिंदा जला डाला। संजली की अस्पताल में इलाज के दौरान मृत्यु हो गई। राजनीतिक सहायता पाने वाले आरोपियों को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि हम गाय बचाने का काम करते हैं, बेटी बचाने का नहीं। इसलिए कार्यकर्ताओं ने योगी आदित्यनाथ का पुतला फूंकते हुए तीव्र निषेध किया और खुलेआम घूम रहे आरोपियों को तत्काल गिरफ्तार कर फांसी की सजा देने की मांग की। साथ ही भीम आर्मी के कार्यकर्ताओं ने कोई कार्रवाई न होने पर कड़े विरोध प्रदर्शन की चेतावनी भी दी है।
18 डिसेंबर 2018ला आग्रा येथील संजली जाटव ही एक गरीब कुटुंबातली रहिवासी असून हिला ही शाळेतून जात असताना काही नरमादांनी, काही समाजकंटकांनी ज्या ज्या उत्तर प्रदेशमध्ये ज्या योगीचं आज तिथं शासन आहे त्या योगी सरकारच्या माध्यमातून आज एका गरीब मुली, दलित गरीब मुलीच्या अंगावर दिवसा दहाडे पेट्रोल टाकून तिला जिवंत जाळण्यात आलेलं आहे. तरी योगी सरकारचं म्हणणं आहे की हम गाय बचाने के लिए सरकार पे बैठे हैं, बेटियां बचाने के लिए नहीं, असं वक्तव्य करणाऱ्या योगी सरकारचा आम्ही जाहीर निषेध करतो व जोपर्यंत त्या संजलीच्या आरोपींना अटक होत नाही, फाशी सजा होत नाही, तोपर्यंत आम्ही आज योगी यांचा पुतळा राजकमल चौकामध्ये जाळणार आहे आणि जर वेळ पडली तर amravati बंद करण्याचा आम्ही सुद्धा एक निर्णय घेऊ शकतो. पूर्ण मीटिंग बसून एक निर्णय घेऊ. आणि हे एक कृत्य आहे, हे कृत्य आहे की जसं भीमा कोरेगाव आता जवळ येत आहे म्हणून दलित लोकांवरच अत्याचार करत आहे. मागच्या वर्षी समाजकंटकांनी भीमा कोरेगाव येथील भीमा कोरेगाव घडवलं होतं, आता संजली हत्याकांड घडवलं. म्हणून मी समाजकंटकांना भीम ब्रिगेडच्या वतीने एक सांगू इच्छितो की हे जे आपण कृत्य करत आहे हे एक तुमची ती दलितांचीच मुलगी नव्हे तर सर्व पूर्ण भारत देशाची बेटी आहे, म्हणून असे कृत्य करणं बंद करा.
अंजनगांव सुरजी शहर के उर्दू स्कूल क्रमांक 8 में विद्यार्थियों की पट संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। यह पट संख्या बढ़ने से स्कूल के कमरों में बैठने के लिए जगह तक कम पड़ चुकी है, जबकि स्कूल से सटे नगर परिषद की पुरानी इमारत बंद अवस्था में पड़ी है। इस पुरानी इमारत में स्कूल का कामकाज चलाने की अनुमति देने के संबंध में MIM की शाखा अंजनगांव सुरजी की ओर से मुख्याधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। इस ज्ञापन में बताया गया है कि शहर में चलाई जा रही उर्दू स्कूल क्रमांक 8 में लड़कियों की संख्या ज्यादा होने से स्कूल में विद्यार्थियों को बैठने के लिए जगह कम पड़ रही है। इसीलिए स्कूल के बाजू में बरसों से बंद अवस्था में पड़ी नगर परिषद की इमारत है। इस इमारत में स्कूल का कामकाज यदि शुरू हो जाता है तो निश्चित ही तौर पर छात्राओं को सुविधा हो जाएगी। इसीलिए छात्रों की समस्या को दूर करने के लिए नगर परिषद की ओर से आवश्यक कदम उठाने चाहिए। यदि नगर परिषद किसी भी तरह का कदम नहीं उठाती है और बंद पड़ी इमारत छात्रों के लिए उपलब्ध नहीं करवाती है तो 8 जनवरी 2019 को नगर परिषद कार्यालय के सामने धरना आंदोलन कर सारे शहर में मोर्चा निकालने का इशारा उपस्थित MIM के कार्यकर्ताओं ने दिया।
मैं सैयद मुजीब MIM शहर अध्यक्ष अंजनगांव सुरजी। आज हमने नगर परिषद अंजनगांव सुरजी में CO साहब को एक निवेदन दिए और उस निवेदन में हमने जो जूनी नगर परिषद है अंजनगांव की, उस बिल्डिंग की मांग की है ताकि उसको लगी हुई जो स्कूल है गर्ल्स स्कूल, स्कूल नंबर 8, वो स्कूल को जूनी नगर परिषद मिले। और जो 8 नंबर स्कूल में बहुत ज़्यादा बच्चों की तादाद है, लेकिन वहाँ पर 4 ही रूम है बैठने के लिए, तो इसलिए हमारी नगर परिषद अंजनगांव सुरजी से मांग है कि जल्द से जल्द उस जूनी नगर परिषद को स्कूल नंबर 8 को सौंपा जाए और बच्चों को पढ़ाई के एतबार से, बैठने के एतबार से और खेलने के एतबार से उनका विकास किया जाए।
VCN news के लिए अंजनगांव सुरजी से जावेद शाह की रिपोर्ट।
श्रद्धा फैमिली शॉपिंग में जाएंगे हम सभी, साड़ियों की नई डिजाइन देखो यहीं से लाएंगे। श्रद्धा फैमिली शॉपिंग में जाएंगे हम सभी, लेडीज जेंट्स बच्चों की हर फैशन लाएंगे सभी। फैशन के सफर में आप भी आगे ही आगे बढ़ते चलिए, क्योंकि बिजीलैंड का सबसे बड़ा आलीशान भव्य showroom Shraddha family shoppe and mall, Busyland complex, Nandgaon Peth, Amravati.
संवाद ज्योतिष एवं आध्यात्मिक अनुसंधान केंद्र।
समृद्ध जन्म कुंडली के अनुसार करें अपने व्यक्तित्व का निर्माण, अपने बच्चों की परवरिश करें उनकी जन्म कुंडली एवं ज्योतिष परामर्श के अनुसार। विस्तृत फलादेश के साथ जन्म कुंडली का नया स्वरूप, ग्रहों की शांति के विभिन्न उपाय। संवाद ज्योतिष एवं आध्यात्मिक अनुसंधान केंद्र, ambadevi मार्केट, ambadevi, Amravati.
Vidarbha का सबसे बड़ा शोरूम बिजीलैंड में Aradhana wholesale shopping mall, wholesale rate में रिटेल बिक्री। आराधना संपूर्ण लग्न बस्ता, बनारसी शालू, डिझायनर साड्या, घागरा ओढणी, salwar suit, dress material, readymade coat, shooting shirting, teenage wear, kids wear, fashion jewellery, lifestyle, shoes व sandal, home decor, matching. Lane number L2, shop number 43 to 48, Busyland complex, Nandgaon Peth, Amravati. Aradhana wholesale shopping mall, wholesale rate में चिल्लर बिक्री। आराधना।
2015 में फ्रांस की दसॉल्ट कंपनी के साथ हुई राफेल डील को लेकर कांग्रेस पार्टी पिछले कई दिनों से सरकार के खिलाफ आक्रामक रुख अपनाए हुए है। सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि देश भर में अलग अलग विपक्षी दलों ने राफेल डील में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए मौजूदा प्रधानमंत्री narendra modi नीत भाजपा सरकार पर करारा प्रहार किया है।
बात आरोप प्रत्यारोप तक नहीं रही, यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी गया। सुप्रीम कोर्ट में कुछ टेक्निकल बिंदुओं के आधार पर भाजपा सरकार को राहत दी गई और इस फैसले को भाजपा सरकार ने अपने स्वच्छ होने का सबूत बताते हुए कहा कि कांग्रेस सहित सभी विपक्षी पार्टियां देश को गुमराह करने में लगी हुई है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट के आने के बाद से ही विपक्षी पार्टियां और ज्यादा आक्रामक हो गई हैं। आरोप प्रत्यारोप का खेल और बढ़ता चला जा रहा है। इसी को लेकर इंडियन नेशनल कांग्रेस की ओर से देश के हर एक शहर व हर एक जिला में नेशनल कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों द्वारा वहां के जिला अधिकारियों को ज्ञापन सौंपे गए। उसी के तहत amravati शहर में भी जिला अधिकारी कार्यालय पहुंचकर amravati शहर व ग्रामीण कांग्रेस कमेटी के नेता व पदाधिकारियों ने जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपा और कहा कि भाजपा सरकार अगर सच्ची है तो उसे इस राफेल के पूरे प्रकरण की जांच जेपीसी से करवानी चाहिए ताकि देश के सामने सच आ सके।
आमचे राष्ट्रीय नेते राहुलजी गांधी यांच्या सूचनेनुसार संपूर्ण देशात राफेल विमान खरेदी घोटाळ्यासंदर्भात संसदीय समितीमार्फत चौकशी व्हावी यासाठी देशातल्या प्रत्येक जिल्हाधिकारी कार्यालयात शहर काँग्रेस कमिटी, ग्रामीण काँग्रेस कमिटीच्या वतीने निवेदन देण्याचं आज आयोजित होतं आणि तसं निवेदन आम्ही जिल्हाधिकाऱ्यांना दिलेलं आहे. या निमित्ताने या माध्यमातून आम्ही जनतेला सांगू इच्छितो की माननीय मोदी सरकार किती खोटारडं आहे. देशाच्या सर्वोच्च न्यायालयाला सुद्धा त्यांनी सोडलेलं नाही. खोटी माहिती सादर करून क्लीन चिट त्यांनी मिळवलेली आहे, हे सुद्धा देशाने बघितलेलं आहे. गव्हर्नमेंटच्या हिंदुस्तान लिमिटेड या कंपनीला राफेल विमान खरेदीचं निविदा मंजूर झाली असताना माननीय मोदी यांनी विदेशात एकतर्फी निर्णय घेऊन सरकारचे संरक्षण सचिव, सरकारचे संरक्षण मंत्री यांना विश्वासात न घेता एकतर्फी निर्णय घेऊन अनिल अंबानी रिलायन्स कंपनीला ही निविदा दिल्याचे सुद्धा संपूर्ण देशानं बघितलेलं आहे. यदा कदाचित जर खोटी माहिती यांनी सर्वोच्च न्यायालयात दिली नसती तर या सरकारचं आज काय झालं असतं सांगायची गरज नाही. त्याचं कारण असं की न्यायव्यवस्थेवर सुद्धा मोदी सरकारचं दडपण असल्याचं सुद्धा संपूर्ण देशाने बघितलं. देशाच्या इतिहासात पहिल्यांदा सुप्रीम कोर्टातले ज्येष्ठ 5 न्यायाधीश यांना रस्त्यावर येऊन त्यांची गडचपी होत असल्याचं त्यांना सांगावं लागलं. यावरून एक प्रकारे मोदी सरकारची देशात आणीबाणीच आहे.
इसके साथ साथ amravati जिला ग्रामीण कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों व विधायक यशोमती ठाकुर व वीरेंद्र जगताप की मौजूदगी में ग्रामीण कांग्रेस की ओर से amravati में एक प्रेस वार्ता आयोजित की गई, जिसमें कांग्रेस के पदाधिकारियों ने भाजपा सरकार पर गंभीर आरोप लगाए। कांग्रेस के पदाधिकारियों का कहना है कि भाजपा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में सील बंद लिफाफे में झूठा हलफनामा दायर किया है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी उसी झूठे हलफनामे की बुनियाद पर आया है। अपने इस क्रूर कृत्य के लिए और झूठे कार्य के लिए भाजपा सरकार को देश व माननीय न्यायालय से माफी मांगनी चाहिए। इसके साथ साथ एक बार फिर से कांग्रेस के नेताओं ने वह आरोप दोहराए कि आखिर 70 सालों से देश में डिफेंस क्षेत्र में कार्य कर रही HAL को यह काम न देते हुए किस तरह सिर्फ 15 दिनों पहले बनी रिलायंस एरोनॉटिक डिफेंस लिमिटेड को यह काम दे दिया गया। यह सरासर घोटाला है और देश को 30,000 करोड़ रुपए की चपत चौकीदार द्वारा लगाई गई है।
म्हणजे 2014ला मी देशाचा चौकीदार म्हणून काम करेल, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, अशा पद्धतीच्या वल्गना करत देशाचे पंतप्रधान म्हणून narendra modi विराजमान झाले. जनतेने त्यांना बहुमत दिलं आणि या देशाचे पंतप्रधान म्हणून narendra modi हे विराजमान झाले. देशाचे पंतप्रधान झाल्यानंतर हळूहळू लोकांच्या लक्षात येऊ लागलं की भाजपा के कथनी और करनी में फर्क है. हे बोलतात एक, करतात मात्र वेगळंच. टेक्निकल स्पेसिफिकेशनच्या विषयी हे निर्णय करू शकत नाही आणि त्यामुळं काँग्रेसनी सुरुवातीपासून JPC joint parliamentary committee याच्या मार्फत चौकशी झाली पाहिजे हा आग्रह धरलेला होता. आता सुप्रीम कोर्टाने देखील ते मान्य केलं की आमचं कार्यक्षेत्र मर्यादित आहे आणि त्यामुळे त्या कार्यक्षेत्राच्या आतच आम्ही निर्णय करू शकतो.
समाचारों में अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। विदर्भ से जुड़ी तमाम जानकारी जानने के लिए देखते रहिए विदर्भ का सर्वश्रेष्ठ न्यूज चैनल VCN news. नमस्कार।